यह गाउं डूर का वाटर वक्स का एरिया है जी पूरा जंगन की तरह एक षिने में रहता है लेकंकितना मतलब झुख के मावल क hassle एक करम facts करी ऑ और एक यह रहit वाल करम करी एक एल पर है आदमिया रहते हैं यह ऊपरेटर हैं को यह इनते एरिया 빼h सफाई है यह इतना एरिया साफ है और बाकी आप देख सकते हैं कितना मतलब पूरा जंगल है इसलिए पानी किसी भी जगह नहीं पूछ रहा है उनको बता देता हूं यह काम इलेक्टिशन और बड़े-बड़े जो इलेक्टिशन है यहां जो फीटर है उनको सब को पता है सब को बता है तो कोई कभी आपने लिखित में दिया है दिकारी को आपका फर्ज बनता है मसकार मैं विजय आप देख रहे हैं लोकल नुजाफ इंडिया गाहों की गूंज दिल्ली तक इस समय हिसार के आदमपूर के टेडूर बीर ग्राम पंचायत की पानी के किल्लत की दिल्ली तक आ चुकी है जी हां हम बात कर रहे हैं अपने साथी राम प्रकास के द्वारा भेजे गए इस वाटर वर्स के मौझूदा हालत पर यहां के कर्मचारियों के अंदेखे पन के कारण पंचायती राज के सरपंच के अपने परायों की नीती के कारण सायध हुआ एक बूस्टर लगा कर कांग्रेस के समय में विवस्था की गई थी तब सायध सपने में नहीं सोचा होगा कि यह कुछ लोगों को पानी एक एक दिन बाद मिला करेगा और कुछ लोग पानी की एक एक बूंद के लिए तरस जाएंगे आप देख सकते हैं कि भारी भर कम एरि इसका एरिया एक खतनाक जंगल में तब्दिल हो गया है ना तो यहां कोई सफाई है और ना किसी सफाई कर्मी के इसकी आवसकता लग रहे हैं को इसको सापसुत्रा कर दे यहां पर पड़ी हुई सारी मोटर मसीने जिससे पानी निकाला जा सके सबकी जरजर हालात है तीन त 500 और 600 रुपए का टैंकर का पानी खरीद रहे हैं टैंकर माफिया के गिरों में फंसे पड़े हैं उनसे साइद छुटकारा मिल जाए इस पूरे के पूरे डियलफ फॉर्म के पास बने हुई इस वाटर वर्क्स का मकसद ही था इस ग्राम पंचायत के लोगों को पीने का पा लोग हैं यह अपने से ऊपर किसी अधिकारी को यहां के दिक्कत ही नहीं बता सकते हैं एक मोटर काम कर रही है और उन्हों पानी अपने हिसाब से देती है एक गंटे डेड़ गंटे जिससे कुछ लोगों का ही भला होता है और कुछ लोग तो सरपंच के निशाने पर इस ल अपने दी उनके लिए काम करता है जिन्होंने उनको गोट दिया है तो यह लानत की बात है और हम जिस विकास की बात करते हैं घंटर साहाम जिस विकास के जंडे को लिकर आगे बढ़ना चाहते हैं उसमें यह ग्राम पंचायत की पानी की किल्लत और इसका मौजुदा हाला जाहिड सी बात है बड़ा खतननाक सावित होगा आप खुद ही देख सकते हैं कि कर्मचारी ने एक बार भी दिखिस सिकायत नहीं की है अपने अधिकानियों को इसके बारे में बताने की जरूरत नहीं समझ रहा है और कितने लापरवाही से या कहें बेपरवाह तरीके से अप और अगर यह विवस्ता सही हो जाए तो इससे कितने लोगों का फाइदा हो आपने किसी अधिकारी को नहीं बताया अधिकारी को मेरी अभी ट्रास्फर होई है यहां पहरने वाड़ा भी रहे कि कितना टाइम होगा आपको यहां दो चार मिने तो बहुत होगे अंकली पहले से अपसरान सब पता नहीं पता तो होगा मांदली बात आपके लिए तो चार मिने तो आपने बदाते हैं यह साब को बताते हैं यह साब को बताते हैं यह दिक्कत है अच्छाय को पास मेरा सोलोशन कूना गइच्ण हम मिल के आए बहुत बढ़ी आधिकारी हैं आप उनका अगउत हैं आपके नहीं कराएं बताए नहीं है तो आपने बुलाएं उनको आपने बुलायां हम आपकी बात किस त्रह बाना बढ़ने के बात मैं ही संसेर के सामने है पर समय नहीं लगा होगा आपने दुबारा बताया उनको यहां कि इस्तिति आपने दुबारा उनको अगर वो खराब होगी तो फिर क्या करोगा दो इंची मारे पास पूरा कर लेते पाणी कोई कमी नहीं है तो एक मोटर तो आपने स्पेर में रखनी चीए थी ना आपने बताना चीए किसी को किसी को तो इन्फोर्मेशन दो आपका फर्ज बनता है क्योंकि पुब्लिक भी पर सब्सक्तार नहीं को बतादेता हूं यह का मिलाटिशन और बड़े बड़े जो इलैक्टिशन है यहां जो फिटर है उनको सब को पता सबक्ता है को कभी आपने लिखत में दिया दिकारी आपका फर्ज बनता है वागजी आपने देना चीए ना लिखत में आगे से आपको खुद भी परेशान हो रहे हो हमारे को भी परेशान कर रहा आप लोगों नहीं मैं जो है अपनी डूटी नोग आठ गंटे बहुत मतलब रेस्ट भी नहीं लेता तक्रिवन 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 देखे जाओं तो मैं अपने अधिकारियों का उगत कराओ जी हम इसलिए परे परेशान नहीं हारी हमारे वह यह सिस्टम है वह हैं उदर से गाउं परेशान है इधर से हम परेशान आप कुछ तो इलाज करवा हो नहीं मोटर होगा आप बताओ नहीं चार मैंने आपको बदली हो के यहां आए हुए हो गया वह पुराने वाले थे उन्होंने भी मतलब अ आप लोगों नहीं पताना किसी को भी आप लोगों नहीं आप लोगा कि बताने से आप अश्ट्यो शाब का भी नंबर है आप नम्हें से बात पताया है हमारे बताने पर थो काम हुआ है दूसरी बात हो है लिखित में तो नहीं है अपलोग उनको दिकारी को लिखत में दीजिए आप अगर वह बोलाइगे भी लिखत में देना पड़ेगा जी तब को खा थोड़ा न जाएंगे आप लोगों को एक मोटर चल रही है चलती रहे हैं चलती दे बैस कोई जी है कोई मरें कोई मतलब नहीं है मतलब तो यह हुआ आप तो मतलब यह होग बार बार घुमांके वह मैं अपनी डूटी निभा रहा हूं डूटी की बीस चीज़ की ने बारे हो बीज चीज़ की ने बारा हुए है जार आजमी आप यहां कोई काम नहीं आप लोगों के बास सिवाए बैठने के अब अब कि अ झाल झाल